श्योपुर विधायक बाबू जंडेल ने गेहूँ खरीदी में हो रही गड़बड़ी को लेकर लगाए आरोप। किसान हो रहे हैं परेशान, गेहूँ खरीद में चल रहा है भ्रष्टाचार। आपूर्ति विभाग के अधिकारियों को लिया आड़े हाथों। आपूर्ति विभाग के अधिकारी पहले तो गेहूँ रिजेक्ट करते हैं और फिर दूसरे दिन पैसे लेकर पास भी कर देते हैं। बीजेपी सरकार और इनके नेताओं ने आँखें कर रखी है बंद। आज की स्थिति में किसान और मजदूर दुखी और परेशान नजर आ रहा है। पांच पांच दिन से लाइनों में लगे हैं किसान, सिस्टम पूरी तरह गड़बड़ाया है। गेहूँ तुलाई सेंटर प्रबंधक नहीं मान रहे शासन का आदेश, की जा रही है मनमानी। कुछ प्रबंधकों की मनमानी, आदेश कहीं और का और तुलाई हो रही है कहीं और। प्रबंधकों द्वारा खुद के निजी खेतों पर भी की जा रही है तुलाई।
रोज कोरोना को देख के जैसी स्थिति है गेहूँ खरीदी की तो रोज़ गेहूँ खरीदी में भ्रष्टाचार चल रहा है। किसानों को कई दिन ट्रॉली में पड़े <clears throat> पड़े रहते हुए नज़र आ रहे हैं। कोई सिस्टम नहीं है। जिस नाम से सेंटर है, जैसे श्योपुर में कलेक्टर ने सेंटरों का आदेश किया है, उन आदेशों को प्रबंधक नहीं मान रहे हैं। सेंटर से हटा के व्यक्तिगत अपने गाँव में तोल रहे हैं। प्रबंधक अपने खेतों पे गेहूँ तोल रहा है। ऐसी स्थिति के मैं भाजपा के नेता, भाजपा सरकार आँख मूछ रही है और आ <clears throat> नागरिक आपूर्ति विभाग के अधिकारी कभी रिजेक्ट करते हैं ट्रकों को, कभी पैसे लेके उसको सेलेक्ट कर देते हैं एक दिन के बाद में ही। तो ये भ्रष्टाचार देखने को आ रही है। किसान बहुत बड़ा दुखी है, मजदूर बहुत बड़ा दुखी है, कोई सुनने वाला कहने वाला नहीं।